आप देखा है यह है सम्राड असोक कालीन बौध विहार का रास्ता अब हम जा रहे हैं विहार की ओर जहां आपको सम्राड असोक कालीन बौध मठ दिखाई देख है जबलपूर का जो पुरोतत हुए भागवाल अब उसका देखरे कर रहे हैं यह जर्जर हालत में था बहुत जर्जर हालत में था अब जैसे हम उपर पहुंचेंगे तो बहुत तो मठ से दिखाई एक रहेगा अभी हम सीड़ियां चड़ रहे हैं कुछ सीड़ियां और उपर चड़नी कि आप देखिए कितना रमणी की नजारा है जहां आने जाने का रास्ता नहीं था अब वहां पर कि सीड़ियों का निर्माण किया गया है आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं इसको देखिए देखिए कुछ सीड़ी और चड़ने के बस्चार हमें बहुत मठ दिखाई लेगा देखिए जो नर्बना नरी के किनारे बेड़ा घाट गोपाल फूर में इस्तित है आप देखिए हम चड़ रहे हैं बस थोड़ा इंतिया और कीजिए आच आब पूरा पहाड़ा के ओफर रहे हैं देखिए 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 पूरा पूरा जंगल आप देख सकते हैं आप देख सकते हैं नदी का नजारा भी आपको देखने मिल रहा होगा आप देख सकते हैं इसको देखिए कि देखिए बस कुछ रास्त्रा तय करने के बाहर आप राचीन मठे में पहुंचने वाले आप देख सकते हैं आपको दिखर रहा होगा वो मठ है एक में लिए ऑचिन के बाहर राचा वाले आपको राचीन मार में थाचीन अदेखिए एक मित। कि यह देखिए हैं अब हम मठ में पहुच चुके है कि यह बहुत मठ है मठ करना जारा देखिए कि यह बहुत प्राचीन मठ है यह बहुत प्राचीन मठ है यह इसको इसका डिजाइन देखिए यह देखिए नर्मदा नदी कोई आपको दिख रही होगी यह देखिए सब्सक्राइब देखिए हैं वो देखिए लाये थे आव देखिया है यह दो आपको चारों तरफ से दिखा रहा है इसके बाद आपको यहां से नदी दिखाई देखिए दिए यह देखिए यह नर्वदा नभी जो आप देख रहे हैं इसी के तट पर स्टिट रही है शम्राट अशो कालिन बहुत मत अब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो